तो दोस्तों हम लोग ये GS World की ये बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही शानदार ये टेस्ट सीरीज देख रहे थे, जो आपके आने वाले एग्जाम में UPPSC RO/ARO और UPPCS की एक कंबाइंड टेस्ट सीरीज थी, जो शुद्ध रूप से साथियों करंट अफेयर्स, सामान्य अध्ययन और यूपी स्पेशल से संबंधित सवाल थे। एक से बढ़कर एक सवाल थे साथियों। आप लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया है इसके पहले पार्ट को। तो इसके पहले वाले पार्ट में साथियों हम लोग जो जीएस के सवाल थे और कुछ करंट अफेयर्स के सवाल थे, इसको बहुत ही बेहतरीन तरीके से हम लोगों ने इसका आधा क्वेश्चन देख लिया है। अगर आप लोग वीडियो को नहीं देखे साथियों तो प्लीज हमारे RO/ARO की प्लेलिस्ट में जाकर आप इसका जो है पहला पार्ट देख लीजिए। अब हम इस टेस्ट सीरीज का अपना दूसरा पार्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं। दूसरा पार्ट में हमारा साथियों कुछ करंट अफेयर्स के सवाल होंगे और करंट अफेयर्स से ही रिलेटेड कुछ यूपी स्पेशल से संबंधित सवाल होंगे जो कहीं ना कहीं चर्चा में थे। तो बहुत बेहतरीन साथियों, एक से बढ़कर एक प्रश्न आपको मिले थे देखने को, उससे बढ़कर आपको यहां मिलेंगे। सारे के सारे साथियों फैक्चुअल सवाल हैं, यानी वन लाइनर टाइप के सवाल आपको मिलेंगे। ऐसे ही सवाल आपके RO/ARO UPPCS में मिलते हैं, आगे मिले होंगे, आप लोग देख लीजिएगा पूरा सिलेबस उठाकर, और मोस्ट अपडेटेड करंट अफेयर्स के सारे सवाल रखे गए हैं। तो साथियों यही उम्मीद करते हैं, अगर आपको इसका PDF चाहिए तो दोहराने के लिए आपको तो इसका PDF हमने अपने टेलीग्राम पर डाल दिया है। टेलीग्राम का लिंक हमारे इस वीडियो के और चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, आप उस लिंक पर जाकर साथियों टेलीग्राम से इसका PDF प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा साथियों। यही तो साथियों इसका लगभग हम लोग आधा क्वेश्चन देख लिए थे, ये सब हम देख लिए थे, लगभग आधा प्रश्न तक हम लोग ये सॉल्व कर लिए थे, एक से बढ़कर एक प्रश्न थे यहाँ पर। तो हम लोगों ने साथियों 50 से ज्यादा देख लिया था क्वेश्चन को, तो हम शायद 55-56 तक देख लिए थे। तो यस, तो हम लोगों ने साथियों यहां तक देख लिया था, तो 60 तक देख लिया था, यस 60 क्वेश्चन तक देख लिया था हम लोग। यहां तक देखें, आप लोग नहीं देखे हैं तो प्लीज एक से बढ़कर एक प्रश्न है, आप जाकर वीडियो के प्लेलिस्ट पर जरूर देखिएगा, आपसे एक प्रश्न छूटना नहीं चाहिए। तो चले हम लोग दोस्तों शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर 61 से। इसमें जो आपसे पूछ रहे हैं, कह रहे हैं पर्यावरण संरक्षण के लिए यानी पर्यावरण बचाने के लिए ग्रीन आर्मी किस देश ने प्रारंभ किया है। तो साथियों पर्यावरण संरक्षण के लिए ग्रीन आर्मी जो है ये ऑस्ट्रेलिया ने शुरू किया है। ऑस्ट्रेलिया ने साथियों, आप लोग को मैंने शायद एक वीडियो पढ़ाया था, एक वीडियो में उसमें बताया था मैं कि ये ग्रीन आर्मी जो शुरू किया है ऑस्ट्रेलिया ने, ये 17 ग्रीन आर्मी में है क्या। हालांकि साथियों 17 से लेकर 24 साल तक इसमें उन्होंने ट्रेंड ऐसे लड़कों को चुना है। ट्रेंड लड़कों की एक कह सकते हैं कि वो 1500 की टीम है, 1500 ट्रेंड लड़कों की टीम है जिनकी एज 17 से लेकर 24 साल तक है। ऐसे लड़कों को ट्रेंड करके पर्यावरण संरक्षण के लिए काम करने के लिए किया गया है। इनको ग्रीन आर्मी नाम दिया गया है, ऑस्ट्रेलिया ने शुरू किया गया है।
आगे हम लोग अगर देखें तो बासठ वाले में साथियों क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र है। साथियों पारिस्थितिक तंत्र दो प्रकार से होते हैं, एक कृत्रिम होता है, एक प्राकृतिक। जो प्रकृति के द्वारा है वो प्राकृतिक हो गया, जो मानव निर्मित है वो कृत्रिम हो गया। तो कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र साथियों जैसे खेत हो गया और बगीचा हो गया, ये सब कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र होते हैं। और जैसे यहाँ तालाब, वन, ये सब जो होते हैं ये जो है जो है प्राकृतिक है। तो कृत्रिम यहाँ खेत है, तो विकल्प नंबर जो है ये जो है ये कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र खेत हो गया। आगे अगर हम लोग देखें, हमारा 62 हो गया। आगे हम लोग देखें अगर 63 में, तो इसमें कहा जा रहा है कि भारत में पारिस्थितिक असंतुलन का, पारिस्थितिक असंतुलन का निम्नलिखित में से एक प्रमुख कारण क्या है। तो पारिस्थितिक असंतुलन यानी पारिस्थितिकी का जो सिस्टम बिगड़ रहा है उसका कारण क्या है। तो साथियों निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रमुख कारण है? तो प्रमुख कारण यही है साथियों, सबसे प्रमुख कारण तो लगभग सभी हैं, मरुस्थलीकरण, बाढ़, सूखा, लेकिन यहाँ जब प्रमुख पूछ ले तो सबसे जो मेन होगा उसको बताया जाएगा। तो सबसे मेन साथियों जो वनोन्मूलन हो रहा है, जो सबसे ज्यादा तेजी से वनों का कटाव हो रहा है, वनों में कमी देखी जा रही है, तो सबसे प्रमुख कारण इसका यही है वनोन्मूलन। इंग्लिश वर्जन अगर आप इसका क्वेश्चन देखना चाहेंगे तो इसमें देख लीजिएगा, डिफॉरेस्टेशन जो है ये विकल्प नंबर ए यही है। देख रहे हैं आप, मेजर कॉज पूछा है तो यही है इकोलॉजिकल इनबैलेंस का। आगे अगर हम लोग देखते हैं चौसठ में, तो चौसठ में साथियों आपसे जो पूछ रहे हैं ये कह रहे हैं कि खाद्य श्रृंखला, खाद्य श्रृंखला यानी फूड चेन जिसे इंग्लिश में कहा जाता है, में मानव कहाँ है। तो साथियों खाद्य श्रृंखला में आप जानते हैं मानव शाकाहारी भी है और मांसाहारी भी है। तो यहाँ पर साथियों प्राथमिक और द्वितीयक उपभोक्ता दोनों है मानव, विकल्प नंबर ये आपका जो है ये डी हो जाएगा, चौसठ का ये डी हो जाएगा, क्योंकि मानव साग सब्जी ये भी खाता है जो खुद से अपना भोजन बनाते हैं, फल फ्रूट ये सब, और वो जो है द्वितीयक उपभोक्ता भी यानी मांस मच्छी ये सब भी खाता है, यानी जीवों पर भी डिपेंड है। आ रहे हैं कि जीव भार का पिरामिड किस पारिस्थितिक तंत्र में उलट जाता है, किस पारिस्थितिक तंत्र में जीव भार का पिरामिड उलट जाता है। तो इसका इंग्लिश वर्जन अगर आप क्वेश्चन देखना चाहते हैं तो इसमें भी आपको अच्छे से बताया गया है, in which ecosystem the pyramid of biomass is inverted. तो आप लोगों को यही कह रहा है कि इस पारिस्थितिक तंत्र में ये जो पिरामिड होता है वो उलट जाता है, जीव भार के सेंस में ये आपसे पूछा जा रहा है। तो साथियों आप लोग जानते हैं, अगर इसके पढ़े होंगे तो पिरामिड के बारे में थोड़ा सा साथियों, ये जैसे ये सीधा पिरामिड हो गया और ये साथियों ये वाला उल्टा पिरामिड हो गया। तो यही उल्टा वाले के बारे में पूछ रहा है किसमें उलट जाता है, तो ये तालाब वाले में साथियों, सागर वाले में जो होता है इसमें उलट जाता है, क्योंकि जो जो इसमें प्राथमिक उत्पादक होते हैं वो संख्या में तो अधिक है, लेकिन इनका भार पूछा है ना, यही अगर वो संख्या में पूछा होता तब ये हो जाता, लेकिन भार में जो भार में पूछ लिया तो उनका संख्या में अधिक होते हैं लेकिन उनका भार कम होता है। फिर जैसे ही अगले चरण में जाते हैं संख्या कम होती है लेकिन भार बढ़ जाती है, ऐसे ऐसे भार बढ़ती जाती है जैसे स्टेप बढ़ता है। तो विकल्प नंबर बी हो जाएगा हमारा तालाब। आगे अगर हम लोग देखें छाछठ में, तो इसमें साथियों कह रहे हैं भारतीय सुपर कंप्यूटर का जनक कौन कहलाता है? भारतीय सुपर कंप्यूटर का जनक कौन कहलाता है, ये हमसे क्वेश्चन नंबर 66 में पूछ रहे हैं। तो विजय भाटकर, विकल्प नंबर ये बी हो जाएगा, विजय भाटकर बी भी। तो विजय भाटकर भारतीय सुपर कंप्यूटर के जनक कहलाते हैं, तो विकल्प नंबर ये हो जाएगा। इन्होंने सुपर कंप्यूटर परम 8000 नाम से एक जो आया था, आप लोग पढ़े होंगे इसके बारे में, परम 8000 जो है के विकास में इन्होंने बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दिया था इन्होंने। तो आगे देखें हम लोग 67 में, एक डिजिटल घड़ी में किस प्रकार के कंप्यूटर हो सकता है? कोई एक डिजिटल घड़ी है, इसमें किस प्रकार के कंप्यूटर हो सकता है ये बताना है। चार आपको नाम दिए गए हैं, main frame, super computer, notebook computer, embedded computer. तो कौन सा हो सकता है साथियों? डिजिटल घड़ी में एम्बेडेड कंप्यूटर प्रणाली द्वारा संचालित होती है। तो विकल्प नंबर यहाँ आपका डी हो जाएगा, एम्बेडेड कंप्यूटर। आगे अगर हम लोग देखें 68 में, तो निम्नलिखित में से कौन सुपर कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है? तो कौन सा सुपर कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है इसे बताना है। तो नहीं पे हम मार्किंग कर दिए जिससे आपको समझने में दिक्कत ना हो। छोटे छोटे प्रश्न है, छोटे प्रश्नों में यही चीजें ध्यान देना पड़ता है, नहीं तो हम आता हुआ प्रश्न गलत करके आते हैं और वहां से बड़े कॉन्फिडेंस से निकलते हैं एग्जाम से हमारा सही है, और बाद में मिलाते हैं तब पता चलता है हमने गलती कहाँ की है। तो साथियों यही है, कौन सा हार्डवेयर नहीं है, तो माउस भी हार्डवेयर है, प्रिंटर, मॉनिटर, ये सब तो हार्डवेयर है। एक्सेल जो है साथियों, ये विकल्प नंबर ये जो है, ये एक्सेल एक स्प्रेडशीट अनुप्रयोग है। यह अनुप्रयोग साथियों माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का एक भाग है। तो यही है जो है विकल्प नंबर डी हो जाएगा। तो यही जो है हार्डवेयर नहीं है। आगे देखें हम लोग 69 भारत का पहला रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट कहाँ से छोड़ा गया था? तो रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट कहाँ से छोड़ा गया था? इंग्लिश वर्जन आप इसका देख लीजिए, इसमें टेक्निकल टर्म होते हैं तो मैं कोशिश करता हूँ कि आपको जो है इसका जो है ये दिखा दिया करूँ English version question. Remote sensing satellite was launched, कहाँ से लॉन्च किया गया था? तो यही आपसे पूछ रहे हैं रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट के बारे में। तो कहाँ से छोड़ा गया था? चार नाम आपके सामने दिए हैं, केप कैनेडी से, बैकानूर से, फ्रेंच गुआना से या हरिकोटा से। तो किसमें साथियों? ये बैकानूर से। विकल्प नंबर बी, भारत का पहला रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट जो है साथियों ये 1988 17 मार्च 1988 को साथियों बैकानूर अंतरिक्ष केंद्र से छोड़ा गया था। तो विकल्प नंबर ये बी हो जाएगा हमारा। आगे देखें सत्रह में, बहुत अच्छा प्रश्न है ये, कई सारे एग्जाम में ये प्रश्न पूछा जाता है और बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। ये क्रायोजेनिक टेम्परेचर क्या होता है? तो क्रायोजेनिक टेम्परेचर का आशय पूछ रहे हैं क्या होता है, इंग्लिश में भी यही नाम है क्रायोजेनिक ताप। तो साथियों ऐसा ताप जिसके कोई मिनिमम टेम्परेचर जैसे होता है ना, टेम्परेचर जो होता है साथियों वो मैक्सिमम इनफाइनाइट हो सकता है, कितना हो सकता है उसकी कोई लिमिट नहीं है, लेकिन मिनिमम टेम्परेचर जो होता है उसकी एक लिमिट है, वो माइनस डेढ़ सौ डिग्री सेल्सियस से कम किसी का टेम्परेचर नहीं हो सकता, माइनस डेढ़ सौ डिग्री सेल्सियस। तो वही माइनस डेढ़ सौ डिग्री सेल्सियस जो टेम्परेचर होता है उसी को क्रायोजेनिक टेम्परेचर कहते हैं। तो विकल्प नंबर ये सी हो जाएगा, डेढ़ सौ माइनस डेढ़ सौ डिग्री सेल्सियस से कम का जो टेम्परेचर है वो क्रायोजेनिक टेम्परेचर है। तो विकल्प नंबर ये आपका सी हो जाएगा, सत्तर का सी। आगे अगर हम लोग देखें क्या होता है साथियों, अगला प्रश्न ये इकहत्तर में, गैस इंजन की खोज किसने की है? गैस इंजन की बात किया जा रहा है साथियों, गैस इंजन की खोज किसने किया है? तो कुछ लोग को यहाँ पर डीजल लगा देंगे, नहीं साथियों, डीजल ने एक जो रुडोल्फ डीजल नाम के एक व्यक्ति थे, यहाँ पर थोड़ा आपको क्लियर मैं कर दूं, रुडोल्फ डीजल, यहाँ मैं डी लिख दे रहा हूं, डीजल समझ जाइएगा। रुडोल्फ डीजल नाम के व्यक्ति थे, ये डीजल इंजन खोज किए थे, तो ये नहीं होगा, लेकिन कुछ लोग इसी को डीजल इंजन को ही गैस इंजन समझ लेंगे। तो गैस इंजन की जो खोज किए थे साथियों ये डेमलर ने किया था, विकल्प नंबर सी, और डीजल इंजन की रुडोल्फ डीजल। आगे देखें हम लोग, नाम में ही डीजल है उनके। आगे देखें, संसद के लिए राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? तो साथियों आप लोग देखते हैं जब मतलब बजट पेश किया जाता है तो राष्ट्रपति जो है उस बजट का अभिभाषण पढ़ती हैं, तो जो पढ़ती हैं वो खुद उनका नहीं होता है, सरकार का मंत्री परिषद उसे मिलकर तैयार करता है और राष्ट्रपति जो उसे केवल संसद के दोनों सदनों के सामने उसे पढ़ती हैं। तो विकल्प नंबर यह जो है केंद्रीय मंत्रिमंडल तैयार करती है, विकल्प नंबर ए बहत्तर का ए हो जाएगा। आगे अगर हम लोग देखें तिहत्तर में राष्ट्रपति द्वारा जारी एक अध्यादेश संसद के सत्र, राष्ट्रपति अगर कोई एक अध्यादेश जारी करती है, अध्यादेश आप लोग जानते हैं कि अगर कोई संसद सदस्य संसद अगर अपने नहीं उस, उसके सत्र में है, अगर कोई कानून बनाना जरूरी होता है तो अध्यादेश के द्वारा बना दिया जाता है। तो वही कह रहे हैं क्या बना दिया जाता है तो संसद के सत्र जब स्टार्ट होता है तो कितने समय तक रखा जाना चाहिए, तो छह हफ्ते तक, छह हफ्ते से ज्यादा नहीं रखना चाहिए। तो विकल्प नंबर ये कहाँ है छह हफ्ता, ये छह सप्ताह, विकल्प नंबर ये बी हो जाएगा। तो आप लोग एक बार प्लीज कमेंट में बताइए राष्ट्रपति अध्यादेश जो है किस अनुच्छेद के तहत जारी किया जाता है, ये आप लोग एक बार अच्छा कमेंट में बताइएगा। और ये आपको फिर अवगत करा दूं कि ये केंद्र का मैं पूछा जा रहा हूं, राज्यपाल का नहीं, राष्ट्रपति का अध्यादेश मैं पूछ रहा हूं। तो आप लोग कमेंट में इसको भर दीजिएगा, अनुच्छेद आर्टिकल बता देना किस आर्टिकल के तहत अध्यादेश जारी करते हैं राष्ट्रपति। आगे देखें हम लोग चौहत्तर में क्या है, सिंपल सा सवाल पूछा जा रहा है यहां पर, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा के अनुसार अदा किया जाता है, तो निम्नलिखित में से यह किसका कथन है? साथियों यह जब संविधान सभा थी तो उसमें संविधान सभा में एक केटी शाह नाम के एक व्यक्ति थे, वो यही कहे थे डीपीएसपी जो था, जो हमारा राज्य की नीति निदेशक सिद्धांत है, तत्व है, उसके बारे में कहा था कि साथियों यह क्यों कहा था, क्योंकि यह सरकार का एक कर्तव्य बताया गया है, सरकार से आप जबरदस्ती कोर्ट के द्वारा लागू नहीं करवा सकते, सरकार का मन करेगा तो डीपीएसपी को लागू करेगी, नहीं तो नहीं करेगी। तो वही कहा गया, ये तो बैंक की सुविधा के अनुसार छोड़ दिया, बैंक का मन करेगा तो आपको पैसा देगा, नहीं तो नहीं देगा। तो इसीलिए इसी सेंस में उन्होंने कहा था, क्योंकि आप कोर्ट के माध्यम से डीपीएसपी को लागू नहीं करवा सकते, यह सरकार का एक कर्तव्य है, जैसे हम लोगों का मूल कर्तव्य है, इसी तरह से ये डीपीएसपी सरकार का कर्तव्य है। तो केटी शाह ने कहा था इसके बारे में। पचहत्तर में साथियों जो आपसे सवाल पूछ रहे हैं, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत, किस अनुच्छेद के तहत विभिन्न राज्यों से संबंधित विशिष्ट प्रावधान का उल्लेख किया गया है? तो साथियों अनुच्छेद 271 के तहत विभिन्न कई सारे ऐसे राज्यों हैं जिनको जो है उनके लिए विशिष्ट प्रावधान का उल्लेख किया गया है इसके बारे में। तो क्वेश्चन नंबर 75 का यही है, जैसे मणिपुर, असम, आंध्र प्रदेश, सिक्किम, मिजोरम हो गया और अरुणाचल प्रदेश, गोवा, ऐसे संबंधित राज्यों का उपबंध इसी में दिया है। विकल्प नंबर सी में 75 का सी हो जाएगा। उसमें कुछ इन्हीं संबंधित राज्यों का विशेष उल्लेख है, इसके बारे में आप लोग पढ़ लीजिएगा। तो क्वेश्चन नंबर 76 में निर्वाचन आयुक्त को हटाया जा सकता है। आप लोग जानते हैं साथियों निर्वाचन आयुक्त, इसका इंग्लिश वर्जन आपको देखेंगे तो इसमें लिखा है इलेक्शन कमिश्नर।
तो election commissioner can be removed किसके माध्यम से हटाया जाता है? तो यहाँ आपको लिख दिए गए हैं कि यहाँ आपको लिखा गया है कि मुख्य निर्वाचन आयोग द्वारा, प्रधानमंत्री के द्वारा, मुख्य निर्वाचन आयोग के परामर्श द्वारा के परामर्श से राष्ट्रपति के द्वारा या भारत के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा। तो साथियों, यहाँ पर आपको को बता दूँ, मुख्य ये जो निर्वाचन आयुक्त को हटाया जाता है, ये मुख्य निर्वाचन आयुक्त जिसे कहता है तो राष्ट्रपति उसे हटा देता है, यानी मुख्य निर्वाचन आयुक्त के परामर्श पर राष्ट्रपति उसे हटाता है। तो विकल्प नंबर सी हो जाएगा आपका ये। आगे अगर हम लोग देखें तो इसमें एक पॉलिटी से संबंधित सवाल है। निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन के द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया था? तो साथियों, आप लोग को इसको अच्छे से साथ याद होगा, पहले 21 मत वोट देने का जो एज थी मिनिमम वो 21 साल था। फिर इकसठवां संविधान संशोधन के माध्यम से उसे तीन साल घटाकर ये मिनिमम एज 18 साल कर दिया गया। तो विकल्प नंबर यहाँ हमारा सी हो जाएगा, इकसठवां संविधान संशोधन जो कि 1988 में हुआ था। तो इसी के माध्यम से जो है मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किया गया। आगे देखें हम लोग 18 में 78 में, तो निम्नलिखित में से दलीय व्यवस्था किस व्यवस्था का अंग है? तो साथियों सिंपल सी बात, कितना सिंपल बात पूछ लिया है, दलीय व्यवस्था, इसका मतलब इंग्लिश वाला अगर आप लोग देखेंगे तो इसको आराम से आप लोग कर पाएँगे। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर पार्टी सिस्टम, तो यहाँ पर पार्टी सिस्टम पूछ रहा है क्या है, तो आप लोग जानते हैं साथियों यही है, गठबंधन, हर पार्टियाँ मिलकर सरकार बनाए गठबंधन के माध्यम से, तो यही होता है। एक पॉलिटी से संबंधित है, राजनीतिक व्यवस्था है, दलीय व्यवस्था का एक तरह का राजनीतिक व्यवस्था है। सिंपल सा प्रश्न है ये। आगे देखें हम लोग 79 में कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से किसे संविधान की अंतिम व्याख्या करने की शक्ति प्रदान की गई है? तो साथियों संविधान की अंतिम व्याख्या सुप्रीम कोर्ट को प्रदान की गई है, तो इसमें सिंपल सी बात है, विकल्प नंबर सी, सुप्रीम कोर्ट ही संविधान की अंतिम व्याख्या करने की शक्ति रखता है। तो साथियों यहाँ क्वेश्चन नंबर 80 में जो पूछ रहे हैं, कह रहे हैं कि भारतीय संविधान के संशोधन में से कौन सा ऐसा संशोधन है जो केंद्रीय मंत्रिमंडल के आकार को सीमित करता है? तो साथियों पहले जो होते थे मनमानी तरीके से मंत्री बनाए, हलवा की तरह मंत्री पद बांटे जाते थे, लेकिन इक्यानवेवां संविधान संशोधन आया, कहा कि नहीं भाई, आप अपने जो है ये कुल जो है सदस्यों के जो है पंद्रह परसेंट से ज्यादा मंत्री नहीं बना सकते। तो इसमें पंद्रह परसेंट तय किया गया इक्यासीवां इक्यानवेवां संविधान संशोधन के माध्यम से। तो आपका अस्सी का उत्तर ये बी हो गया, विकल्प नंबर ये बी, इक्यानवेवां संविधान संशोधन, ये इक्यानवेवां संविधान संशोधन के माध्यम से। आगे देखें हम लोग अगर, तो इसमें जो पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो यही आपसे पूछा जा रहा है, ए दिया है यहाँ पर, ये यहाँ पर पैंतालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचासी, सौवां संविधान संशोधन 2015, तो ये तो क्लियर है साथियों, ये बांग्लादेश और भारत की जो जमीन वाला मामला था इसमें ये किया गया था, ये तो सही है, ये तो हम क्लियर है। उनहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे ये भी सही है। चौसठवां संविधान संशोधन 1990 ये भी सही है। तो यहाँ पर ये तीनों सही है साथियों, तो इसका मतलब विकल्प नंबर ए यही गड़बड़ है, यही गड़बड़ है साथियों। तो विकल्प नंबर कौन सा सही नहीं है, तो ये सही नहीं है। तो जब भी पूछे पैंतालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम तो यही बात है, तो विकल्प नंबर ए आपका यही हो जाएगा। तो 1980 में आया था पैंतालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम जो है, ये जो है 1985 में नहीं बल्कि 1980 में आया था। आगे देख ले हम, यही ए हमारा उत्तर हो जाएगा। तो बयासी हम लोग देखें, संविधान संशोधन प्रक्रिया का प्रावधान, संविधान संशोधन प्रक्रिया का प्रावधान किस देश से लिया गया है? तो साथ में सिंपल सी बात, ये दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। इसका ट्रिक भी होता है हेर फेर, हेर फेर करना मतलब संशोधन करना, तो फेर से अफ्रीका हो गया, तो विकल्प नंबर बी हो गया। आगे देखें हम लोग, ये तिरासी में कौन सा गैर सदस्य संसद की कार्रवाई में भाग ले सकता है? तो यानी कोई ऐसा जो संसद का सदस्य नहीं है फिर भी संसद की कार्रवाई में भाग ले सकता है, तो वो कौन है? तो साथियों वही सरकार का वकील, महान्यायवादी, विकल्प नंबर ए। ये महान्यायवादी साथियों सरकार का वकील होता है, सरकार जब किसी मुद्दे पर फंसती है तो उसकी वकालत करता है महान्यायवादी। तो ये जो है संसद की कार्रवाई में भाग लेता है, उनमें बैठता है, लेकिन हाँ वोट नहीं देता है, तो केवल वोट नहीं दे सकता है, बाकी जो सारे लोग करते हैं लगभग वही ये कर सकता है, वहां बैठता है, उनकी कार्रवाई में भाग लेता है, बोलता है, लेकिन वोट नहीं देता। तो विकल्प नंबर ए यही है। चौरासी अगर हम लोग देखें तो राष्ट्रीय सुरक्षा समिति सलाहकार, राष्ट्रीय सुरक्षा समिति सलाहकार निम्नलिखित में से कौन होता है? तो कौन हो सकता है साथियों? आप लोग यहाँ देखें, गृह मंत्री, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। तो यहाँ साथियों कौन होगा? गृह, ये प्रधानमंत्री होंगे, विकल्प नंबर बी। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन होता है? प्रधानमंत्री होते हैं, तो विकल्प नंबर ये हो जाता है। आगे देखें, अभी इससे संबंधित और प्रश्न आएगा, देखें यहाँ आ गया ना, तो यहाँ करें सीमा प्रबंधन विभाग, सीमा प्रबंधन विभाग इंग्लिश वर्जन अगर आप देखेंगे तो इसमें लिखा गया है डिपार्टमेंट ऑफ बॉर्डर मैनेजमेंट। तो डिपार्टमेंट ऑफ बॉर्डर मैनेजमेंट तो ये किससे संबंधित होता है साथियों? यह होम मिनिस्ट्री से संबंधित होता है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर, विकल्प नंबर बी हो जाएगा ये। तो ये कहाँ हो जाएगा? गृह मंत्रालय।
आगे देखें छियासी का, तो न्यूनतम आवश्यकताओं की संकल्पना, तो न्यूनतम आवश्यकताओं की संकल्पना किस पंचवर्षीय योजना में एक नवोत्पाद था? तो विकल्प नंबर यहाँ कौन सा नवोत्पाद था? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से कौन होगा साथियों? यह पांचवी पंचवर्षीय योजना में छियासी का हमारा सी हो जाएगा, पांचवर्षीय पंचवर्षीय योजना में 1975 में, विकल्प नंबर सी। आगे देखें हम, ये सत्तासी में जो पूछा जा रहा है क्या है? निम्नलिखित में से वह कौन सी शर्त है, निम्नलिखित में से वह कौन सी शर्त है जो भारत के विकास के लिए आवश्यक नहीं है? तो कौन सी ऐसा शर्त है जो भारत के विकास के लिए आवश्यक नहीं है? तो पूंजी संचयन आवश्यक है, संसाधनों की खोज विकास के लिए आवश्यक है, प्रौद्योगिकी में यानी टेक्नोलॉजी में वृद्धि भी ये विकास में सहायक है, विकास के लिए आवश्यक है। तो यहाँ जो जनसंख्या वृद्धि, तो साथियों यह विकास के लिए आवश्यक थोड़ी ना है जनसंख्या वृद्धि, एक तरह तो विकास को एक तरह से डिग्रेड भी करता है ये। तो विकल्प नंबर सी जनसंख्या वृद्धि विकास के लिए आवश्यक नहीं होता है। जहां जनसंख्या की बहुत कमी होगी जिस देश में उसमें तो होगा, लेकिन यह भारत के सेंस में पूछा है तो यहाँ नहीं होगा। आर्थिक नियोजन का विषय क्या है? तो आर्थिक नियोजन, इसे इंग्लिश में आप लोग देखेंगे तो आर्थिक नियोजन economic planning, the economic planning is the subject matter. तो किससे संबंधित है? यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट, या फिर यहाँ पर जो समवर्ती सूची दिया है किससे संबंधित है? तो साथियों आर्थिक नियोजन आप लोगों ने पढ़ा होगा कि सातवीं सातवीं ये अनुसूची में दिया गया है, जो विषय बांटे गए हैं केंद्र, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, इससे संबंधित दिया गया है। तो ये समवर्ती सूची संबंधित है आर्थिक नियोजन, समवर्ती सूची संबंधित है। तो इस समय समवर्ती सूची में साथियों जो है हमारे कुल बावन विषय हैं, लेकिन जब मूल संविधान था साथियों तो मूल संविधान में समवर्ती सूची में कुल सैंतालीस विषय थे, लेकिन इसमें सैंतालीस बढ़ाकर ये बावन कर दिए गए हैं। विकल्प नंबर ये आपका सी हो जाएगा समवर्ती सूची में। आगे देख लें अगर हम लोग 89 में, भारतीय नियोजन का कौन सा दशक कृषि उत्पादक की दृष्टि से सर्वाधिक सफल माना जाता है? तो साथियों 1980 का दशक कृषि उत्पादन सबसे बेस्ट रहा था, तो विकल्प नंबर ये डी हो जाएगा हमारा, ये 1980 का दशक। आगे देखें, क्योंकि इसमें टेक्नोलॉजी, अब बहुत सारी टेक्नोलॉजी आ गई थी, तो इसके लिए प्रथम पंचवर्षीय योजना के विकास किस मॉडल पर आधारित है? तो साथियों सिंपल सी बात, लल्लू वाला प्रश्न है ये, हैराड डोमल मॉडल आधारित पर। दूसरा अगर आपसे पूछे तो महालनोबिस मॉडल पर, चौथा पूछे तो गॉडगिल मॉडल पर। आगे देखें हम लोग, इक्यानवेवा में साथियों देखें, ये कंसेप्चुअल प्रश्न है, तो इसमें कोई दम नहीं है, सिर्फ देखें आपको डराने के लिए इतना भारी भरकम करके दे दिए हैं, सोच रहे हैं कि बच्चे डर जाएंगे। तो देखें बच्चे डरेंगे नहीं, क्योंकि बच्चों को पता है कि इसके साथ क्या करना है। तो देखें निम्नलिखित कथनों पर विचार कर लीजिए, विचार करके सही उत्तर दे दीजिए। तो यही कह रहे हैं आपसे, हमारे इन दिए हुए कथनों पर आप विचार कर लीजिए अच्छे से और सही उत्तर दे दीजिए। तो पहला आप बढ़ेंगे तो पहला तो साथियों क्लियर है, भूमि हदबंदी कानून जब आया था तो ये जम्मू कश्मीर में सबसे पहले जम्मू कश्मीर में लागू किया गया था। ये तो कथन बिल्कुल सही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और ये भी आप अच्छे से परिचय होंगे कि सर्वोदय समाज के संस्थापक विनोबा भावे हैं, तो ये भी सही है, बिल्कुल सही। और ये वाला तो साथियों आप सबसे ज्यादा क्लियर होंगे इस कथन से, पंचायती राज सबसे पहले राजस्थान के नागौर जिले में शुरू किया गया था, आंध्र प्रदेश में यह दूसरी बार शुरू किया गया था, यानी जो पहली जो शुरू की गई थी सर्वप्रथम वो राजस्थान में शुरू किया गया था, तो राजस्थान के नागौर जिले में। तो ये तो गलत हो गया, तो ये गलत हो गया तीसरा वाला। तो जहां जहां तीन है वो आपका उत्तर नहीं हो सकता, तो विकल्प नंबर यही बचता है ए वाला, ये सही है क्योंकि ये चौथा भी सही है। गुट निरपेक्ष शब्द का प्रयोग उन्नीस सौ तिरपन में भारतीय राजनीति के कृष्ण मेनन ने किया था। तो आप अगर तीसरा वाले के बहुत फेमस फैक्ट है ये तीसरा, आप इसे अगर एलिमिनेट कर देंगे तो ऐसे भी आपका आधी समस्या सॉल्व हो जाएगी। आगे देखें बानवे में साथियों, यहां पर देखें क्या गजब के प्रश्न है हमारे पास। तो यहां पर एक तरफ साथियों पुस्तक का नाम है और दूसरी तरफ उसके लेखक का नाम है, किस पुस्तक को किसने लिखा था। तो साथियों कुछ जो आपको सबसे ज्यादा क्लियर हो उसी को पहले आप मिला दीजिए। तो देखें आपको सबसे ज्यादा यही क्लियर होगा, वीदर इंडिया, वीदर इंडिया ये पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लिखा था, विकल्प नंबर ये, ये चौथे पे चला जाएगा। तो ई वाला चार पे होना चाहिए, तो ई वाला चार पे होना चाहिए। तो देखें कहाँ है ई चार पे, तो ये ई चार पे केवल एक ही जगह है बी वाले पर, और कहीं नहीं है। इसका मतलब हमें पता चल गया कि उत्तर यही है। इसके बाद ये दूसरा फैक्ट है साथियों, दुर्गेश नंदिनी, ये लिखा है बंकिम चटर्जी ने, तो ये इस पे हो जाएगा यानी सी वाला एक पर। तो हमारा उत्तर तो मिल गया, मैं आपको जानकारी के लिए बता रहा हूँ। सी वाला एक पर देख रहे हैं, इसी में भी है, और बाकी अब सब आप मिला सकते हैं। बी वाला दो पर चला जाएगा, मेडिटेशन ऑफ सीता, ये रविन्द्रनाथ टैगोर, तो बी वाला दो पर, अच्छा सॉरी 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 बी वाला दो पर है ना, तो ये गोरा है रविन्द्रनाथ टैगोर, और हिस्ट्री ऑफ हिंदू केमिस्ट्री ये कुमार आसन, ये इस पर चला आएगा। तो ऐसे हो गया। अब बाकी अब जो बचा है उसका स्थान ही यही होगा, पांचवा का स्थान यही है। इस तरह से आप मिला लेंगे। आगे देखें तो यहाँ पर साथियों आपको दो नाम दिया है, बंगका और विलीटन। ये इंडोनेशिया के एक टिन उत्पादक क्षेत्र हैं। तो विकल्प नंबर आपका बी हो जाएगा, टिन उत्पादक क्षेत्र। आगे देखें हम लोग, ये हमारा तिरानवे हो गया। अब हम लोग देखते हैं चौरानवे में, इसमें क्या कह रहे हैं साथियों, स्थानांतरित कृषि, स्थानांतरित कृषि को इंडोनेशिया तथा मलेशिया में किस नाम से जाना जाता है? तो साथियों वहां इसको स्थानांतरित कृषि को लदांग के नाम से जाना जाता है। विकल्प नंबर ए लदांग के नाम से। तो यहाँ पर इसका इंग्लिश वर्जन देखेंगे तो शिफ्टिंग एग्रीकल्चर नाम लिखा है, shifting agriculture in Indonesia and Malaysia known, ये लदांग, विकल्प नंबर ए। आगे देखें हम लोग अगर, तो कह रहे हैं कौन सा सुमेलित नहीं है, तो जो सुमेलित नहीं है उसी को बताना है। एक तरफ पर्वत है, दूसरी तरफ देश है, तो कौन सा पर्वत के देश से संबंधित नहीं है या मिसमैच है तो उसी को बताना है। तो साथियों यहाँ अलेघनी दे दिया है, अगले अलेघनी तो यूएसए में है, ये बिल्कुल सही है, अलेघनी यूएसए में है। और ये अलबुर्ज जो है ये ईरान में है और मैकेंजी कनाडा में है, ये तीनों तो कंफर्म है। तो विकल्प नंबर यही गलत दे दिया है। ये जो है साथियों यह कैंटाब्रियन स्पेन में है, यह चीन में नहीं है, यह स्पेन में है। विकल्प नंबर बी ही आपका गलत था तो हमने बता दिया। रासायनिक विधि से निर्मित अवसादी चट्टान का उदाहरण क्या है? तो रासायनिक विधि से निर्मित अवसादी चट्टान का उदाहरण क्या है? जिप्सम, ग्रेनाइट, क्वार्ट्ज या इनमें से कोई नहीं। तो साथियों कौन सा होगा? ए हो जाएगा जिप्सम। कौन सा रासायनिक विधि से निर्मित अवसादी चट्टान का उदाहरण है? जिप्सम है। आगे देखें, ये हमारा क्या है सत्तानवे में लोयस का सबसे अधिक विस्तार, लोयस का सबसे अधिक विस्तार निम्नलिखित में से निम्नलिखित क्षेत्र में यानी किस क्षेत्र में लोयस का सबसे अधिक विस्तार पाया जाता है? तो किसमें साथियों? लोयस का मैदान सर्वाधिक विस्तार उत्तरी चीन में पाया जाता है। तो यहाँ ये हो जाएगा उत्तरी चीन में। आगे देखें हम लोग, ये दस सहस्त्र धूम्र घाटी, दस सहस्त्र धूम घाटी किस क्षेत्र में स्थित है? ईरान, अलास्का, न्यूजीलैंड या ऑस्ट्रेलिया? तो कहाँ है साथियों? ये विश्व के प्रमुख जो एक तरह से कह सकते हैं ये जो सहस्त्र धूम है, धुआरा है, जिसे हम लोग धुआरा भी बोल देते हैं, अलास्का की दस सहस्त्र धूम घाटी स्थान है। तो विकल्प नंबर ये आपका बी हो जाएगा, अलास्का में ये हो जाएगा धूम्र घाटी। तो इसको इंग्लिश में अगर देखेंगे तो इंग्लिश में क्या कह रहा है साथियों, स्मोक वैली, एक धूम्र घाटी एक तरह का है ये। Ten thousand ten thousand smoke valley region कहाँ है? अलास्का में। अलास्का कहाँ है? यूएसए में। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर ये 99 में आपसे पूछा जा रहा है कि अपडेट रिसर्च के अनुसार, यानी आदतन अनुसंधानों के अनुसार भूकंप आने से पहले वायुमंडल में किस गैस की अधिकता हो जाती है? तो किस गैस की अधिकता हो जाती है? वो गैस है साथियों रेडान। विकल्प नंबर सी हो जाएगा रेडान। आगे अगर हम लोग देखें, ये क्वेश्चन नंबर हंड्रेड में साथियों बहुत ही गजब का सवाल पूछा जा रहा है। कह रहे हैं कि सबसे कम गति ऐसी कौन सी भूकंपी तरंगे हैं जिसकी गति तो सबसे कम होती है किंतु वह सबसे अधिक विनाशकारी होती है, वो भूकंपी तरंग कौन सी है? उस भूकंपी तरंग का नाम बताइए। तो साथियों भूकंपी तरंगे एस, ये एल तरंगे की बात कर रहे हैं। विकल्प नंबर ए जो सौ का आपका आंसर होगा वो ए हो जाएगा। एल तरंगे साथियों इनकी स्पीड तो सबसे कम होती है लेकिन ये सर्वाधिक विनाशकारी होती है। तरंगों के बारे में आप लोगों ने पढ़ा होगा, भूकंपी तरंगे मुख्य रूप से तीन तरह की होती है। एक तो पी तरंगे होती है प्राइमरी वेव, और उसके बाद ये सेकेंडरी वेव होती हैं, उसके बाद एल वेव जिन्हें हम लोग सतही तरंगे कहते हैं। इनकी स्पीड सबसे ज्यादा पी की होती है, फिर एस की, फिर एल की, लेकिन विनाशकारी के रूप में सबसे ज्यादा विनाशकारी एल की होती है। तो वही इसमें पूछा है विकल्प नंबर ए। आगे देखें हम लोग, ये देखिए क्या कह रहे हैं 101 में निम्नलिखित में से कौन क्रेटर झील का उदाहरण है? तो क्रेटर झील का उदाहरण क्या है साथियों, इसे बताना है। क्रेटर झील का मतलब साथियों क्रेटर झील का उदाहरण नहीं है, अच्छा सॉरी, क्रेटर झील का उदाहरण नहीं है। तो क्रेटर झील क्या होता है साथियों, इससे भूकंप आता है, भूकंप आने के जो ज्वालामुखी क्रियाएं होती है, ज्वालामुखी हुआ बाद में शांत हुआ तो वहां पर जो उसके मुख पर गड्ढा हो जाता है, इसी गड्ढे में जल भर जाता है, तो इसी को क्रेटर झील कहा जाता है। क्रेटर झील महाराष्ट्र के में है लोनार, और ये टिटिकाका झील जो दक्षिण अमेरिका में है, विक्टोरिया झील, ये सब जो है ये क्रेटर झील हैं जो भूकंपी प्रक्रिया के दौरान बनी है। लेकिन जो चिल्का झील है साथियों ये क्रेटर झील नहीं है, यह जो है एक तरह का साथियों एक खारा जो समुद्र के किनारे होती हैं जो झीलें, वो खारा जल उसमें भर जाता है, तो वो जो होती हैं ये वो झीलें हैं। तो ये मतलब क्रेटर झीलें नहीं है, एक तरह के इन्हें लैगून झील कहते हैं। लैगून झील का मतलब ऐसी होती है साथियों कि समुद्र या महासागर किनारे होती है, उसमें खारा जल आ जाता है तो उससे वो बनी होती है। तो विकल्प नंबर डी ये क्रेटर झील नहीं है।
आगे हम लोग देखें साथियों, प्रवाल। प्रवाल एक प्रकार, प्रवाल एक प्रकार है, क्या है साथियों? ये प्रवाल एक प्रकार का साथियों ये कैल्सेरियस चट्टान का उदाहरण है। विकल्प नंबर ए हो जाएगा 102 का। जानते हैं प्रवालों के जो अस्थि पंजर होता है वो इकट्ठा होते होते एक तरह की वो दीवार टाइप की संरचना बन जाती है, तो कैलकेरियस चट्टान का एक प्रकार है। विकल्प नंबर ये बी डी हो जाएगा। आगे अगर हम लोग देखें तो 103 में यहाँ हमसे जो पूछी जा रही है साथियों, बहुत ही अच्छा सवाल है ये, यूपी स्पेशल से संबंधित ये क्वेश्चन आपसे है कि वुमेन पावर, महिलाओं की सुरक्षा से संबंधित वुमेन पावर 1090 योजना शुरू की गई है। तो आप लोग देखे होंगे जगह जगह पोस्टर लगा होगा कि महिलाओं को ये संदेश दिया जाता है कि सहो मत, डरो मत, ये जो है अगर कोई भी आपको किसी प्रकार का दिक्कत हो रहा है तो ये 1090 पर कॉल करें और अपनी शिकायत बताएं। तो ये होता है पोस्टर जगह जगह चौराहे वगैरह पे लगा होता है। तो वुमेन पावर लाइन 1090 योजना की शुरुआत कब हुई थी? तो जानते हैं साथियों, यह समाजवादी पार्टी की सरकार 15 नवंबर 2012 को शुरू हुआ था। तो विकल्प नंबर ए हो जाएगा आपका, यह 103 का ए हो जाएगा, यही 15 नवंबर 2012। आगे देखें हम लोग, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में औसत कार्य सहभागिता दर कितनी है? तो साथियों बहुत ही लाजवाब प्रश्न है ये, आपके आर्थिक विकास से संबंधित क्वेश्चन है, बहुत अच्छा, और खास करके यूपी स्पेशल और जनगणना से भी इसे जोड़ सकते हैं, किसी भी टॉपिक में घुसा देंगे तो फिट बैठ जाएगा। तो 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में औसत कार्य सहभागिता दर साथियों यह लगभग एक तिहाई यानी यह 33% के आसपास है, 32.9% दिया है। यहाँ औसत कार्य सहभागिता का मतलब इतना होता है जनसंख्या का कितना भाग कार्य में लगी हुई है, तो यानी जो लगभग 33% हम कह सकते हैं यह कार्य में लगी हुई है, और जिसे हम लोग अगर भिन्नात्मक रूप में ले तो एक तिहाई यानी 33% जनसंख्या मतलब अपने कार्य में लगी हुई है, मतलब एक तरह से काम कर रही है। और इसके बाद अगर देखें हम लोग तो 67% जनसंख्या बैठ कर खा रही है। तो ये हो गया इसका काम, विकल्प नंबर ए हो जाएगा 104 का। तो सिंपल सा सवाल, स्वामी हरिदास का जन्म उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर हुआ है? तो इन्हीं के नाम पर वो स्थान बना है, स्वामी हरिदास का जन्म उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर हुआ है? तो साथियों अलीगढ़ में एक स्थान है हरिदासपुरा, तो वही हुआ है। विकल्प नंबर ये बी हो जाएगा आपका। आगे बढ़े हम लोग, देखते हैं क्या है। ये बेगम समरू, बेगम समरू का अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण कहाँ हुआ है? तो मेरठ के साथियों ये सरधना में हुआ है। विकल्प नंबर बी मेरठ के सरधना में, विकल्प नंबर ये आपका बी हो जाएगा, 106 का बी। आगे देखें, <coughs> 107 में साथियों क्या कर रहे हैं, सिंपल सा सवाल है, कई सारे एग्जाम में यूपी स्पेशल वगैरह में भी बहुत बार पूछा जा चुका है कि किस जनपद में कालिंजर का किला स्थित है। तो उत्तर प्रदेश के किस जनपद में, ये तो नहीं दिया है, लेकिन ये उत्तर प्रदेश में है। कभी आपसे पूछे तो कहाँ है, तो उत्तर प्रदेश में है कालिंजर का किला। उत्तर प्रदेश में अगर पूछे किस जिला में है, तो बुंदेलखंड के आसपास जो एक क्षेत्र है ये बांदा, वही बांदा में है। विकल्प नंबर ए हो जाएगा। आगे बढ़े हम लोग, उत्तर प्रदेश में किस जनपद को धान का, उत्तर प्रदेश के किस जनपद को, किस जनपद को धान का कटोरा कहते हैं? तो साथियों उत्तर प्रदेश के बनारस के पास एक जिला है सटा हुआ, उसके बगल में, तो चंदौली, विकल्प नंबर बी चंदौली को धान का कटोरा कहा जाता है। यहाँ पर साथियों धान की विभिन्न प्रकार की फसलें उगाई जाती है, धान के लिए उपयुक्त मिट्टी मिलती है। अगर आपसे राज्य पूछ ले किस राज्य को धान का कटोरा कहा जाता है, तो आप छत्तीसगढ़ बता देना, छत्तीसगढ़। तो विकल्प नंबर ये बी हो जाएगा। उत्तर प्रदेश का जिला पूछा तो यही बता देंगे आप। आगे देखें हम लोग नौ में, उत्तर प्रदेश का पहला केंद्रीकृत विश्वविद्यालय क्या है? उत्तर प्रदेश का पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय, केंद्रीय विश्वविद्यालय का मतलब ऐसा विश्वविद्यालय साथियों जिसका खर्चा केंद्र सरकार उठा रही हो। तो ये केंद्रीय विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश का पहला कौन है साथियों? बीएचयू है, काशी हिंदू, ये इसकी बात कर रहे हैं हम लोग, काशी हिंदू विश्वविद्यालय, ये काशी हिंदू विश्वविद्यालय। तो विकल्प नंबर नौ का यहाँ हमारा बी हो जाएगा, ये काशी हिंदू विश्वविद्यालय जो बाद में मॉडिफाइड होकर जो है बीएचयू बन गया। आगे देखें हम लोग, और अगर सबसे पुराना अगर पूछे तो सबसे पुराना ये अगर विश्वविद्यालय पूछे तो ये इलाहाबाद हो गया, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी एयू। हालांकि ये केंद्रीय नहीं है, केंद्रीय के बारे में केंद्रीय तो यही है। और पहला मुस्लिम विश्वविद्यालय तो ये अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय हो गया। और इसकी स्थापना जो उन्नीस सौ काशी है, ये अगर बीएचयू का अगर पूछे तो ये इसकी स्थापना 1916 में मालवीय और एनी बेसेंट के सहयोग से बना था, मालवीय जी के। आगे देखें 110 में, निम्नलिखित में से कौन गंगा के दाहिने किनारे पर स्थित है? तो गंगा के दाहिने किनारे पर स्थित कौन सा है साथियों? तो गंगा के बाएं साइड पर प्रयागराज है, हरिद्वार भी बाएं ही है, कानपुर भी बाएं है, ये वाराणसी साथियों यह गंगा के दाहिने तट पर है। तो विकल्प नंबर ये सी हो जाएगा हमारा 110 का सी। आगे देखें, ग्यारह में साथियों क्या हमसे पूछा जा रहा है, देखें मैचिंग वाला सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है ये। तो इसको हम थोड़ा सा 111 है, बाकी ऊपर कुछ नहीं लिखा है, उसको हम हटा दे रहे हैं, आपको अच्छे से दिखाई दे, ज्यादा छोटा कर देंगे दिखाई नहीं देगा। तो एक तरफ यहाँ आपको दे दिए हैं, ये विषय वस्तु दे दिया है, उससे संबंधित दूसरी जो है सूची में अनुच्छेद दे दिया है, तो उससे संबंधित हमें मिलाकर बताना है। तो हमें जो सबसे ज्यादा क्लियर है उसको हम मिला दें सबसे पहले। तो एक चीज जानते हैं साथियों, संसद में उपयोग की जाने वाली जो भाषा है, जिसमें कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट में अंग्रेजी का उपयोग होगा और अन्य राज्यों में भी अंग्रेजी का होगा, अगर राज्यपाल की अनुमति लेकर वहां की क्षेत्रीय भाषा में किया जा सकता है। तो ये संसद में उपयोग की जाने वाली भाषा अनुच्छेद 120 से संबंधित है, यानी अब हमें पता लग गया कि बी वाला दो पर होना चाहिए। तो बी वाला ढूंढ लो दो पर कहाँ है, यानी बी दो पर होना चाहिए। तो बी दो पर कहाँ है, एक तो बी में है, एक तो यहाँ डी में है। तो आगे और हम देख लें, संसद द्वारा एवं राज्य विधायिकाओं द्वारा बनाए गए कानून का विस्तार अनुच्छेद 245 में है। तो ए वाला जो है एक पर होना चाहिए, तो चलिए ए वाला एक यहाँ पर है, तो ए पहले एलिमिनेट हो गया था, तो विकल्प नंबर बी ही हमारा बनेगा, यही है। इसका मतलब ये वाला इस पर आ जाएगा, मुख्यमंत्री राज्यपाल को सूचना प्राप्त करने का कर्तव्य एक सौ सड़सठ, राज्यपाल द्वारा विशेष संबोधन एक सौ जो है छिहत्तर। तो विकल्प नंबर ए हमारा फिट बैठ रहा है इन सभी के लिए, 111 का बी, बी बैठ रहा है, ये मैंने बोल दिया, ये है बी। आगे देखें तो 12 में हमारा क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, ऐसा कौन सा जोड़ा है जो सही सुमेलित नहीं है। तो कौन सा सही सुमेलित नहीं है साथियों, ये हाइड्रोमीटर है, यहाँ हाइड्रोमीटर है। हाइड्रोमीटर से साथियों जल में तुलनात्मक घनत्व मापा जाता है कि, कि तुलनात्मक घनत्व कितना है जल का, तो ये नापा जाता है, ये बात तो सही है, लेकिन हमसे गलत पूछना है। हाइग्रोमीटर, हाइग्रोमीटर वायुमंडल में सापेक्षिक आर्द्रता नापी जाती है, ये भी बात सच है, तो विकल्प बी भी सत्य है। अभी हमें हमें गलत बताना है, यानी जो मिसमैच है उसे बताना है, मिसमैच अभी हमें नहीं मिला है। तो सी वाला अगर देखते हैं तो हाइड्रोफोन, हाइड्रोफोन के चलते साथियों अंतर्जलीय ध्वनि को रिकॉर्ड किया जाता है, तो ये भी सही है। 112 का ये बी सी भी अपनी जगह पर सत्य है। तो इसका मतलब जब ये तीनों हम कंफर्म हो गए सही है, तो डी ही वाला गलत होगा, तो विकल्प नंबर डी ये गलत है। क्यों गलत है साथियों, हाइग्रोस्कोप कर रहे हैं, कोणीय वेग का मापन करता है, तो यहाँ पर ये हमारी बातें गलत हो गई। जो हाइग्रोस्कोप है दोस्तों, जो हाइग्रोस्कोप है इसे वातावरण में उपस्थित आर्द्रता में परिवर्तन को मापा जाता है, तो ये है। और जो कोणीय वेग के नापा जाता है वो जायरोस्कोप होता है, तो इसको आप लोग जानते हैं जायरोस्कोप।
तो विकल्प यही डी गलत है आपका। तो हम लोग अगर ये क्वेश्चन नंबर 113 वाले को देखें तो ये कथन कारण वाले सवाल हैं। तो यहाँ पर आपको एक कथन दे दिया है और एक कारण है, तो इन दोनों को अच्छे से ऑब्जर्व करके हमें बताना है कि जो है हमारा कौन सा उत्तर सही होगा। तो यहाँ हम देखें, हम लोग इसको बहुत ही पॉपुलर प्रश्न है ये, एक पूर्णतः घर्षणहीन यानी फ्रिक्शनलेस कोई एक सरफेस है, उस पर कोई एक व्यक्ति खड़ा है और सीटी बजाकर अपने गति, अपने आप को गति मिला सकता है, क्योंकि साथियों हमें आगे बढ़ने के लिए फ्रिक्शन चाहिए, जहाँ फ्रिक्शन नहीं होगा वहाँ मोशन नहीं हो सकता। तो वो मोशन को जो है बढ़ाने के लिए फूंक मारेगा तो उसकी विपरीत दिशा में वो थोड़ा हल्का हल्का आगे बढ़ सकता है। तो ये बात बिल्कुल सही है। और इसमें कहें यदि किसी तंत्र पर कोई बाह्य बल क्रियाशील नहीं है तो इसका संवेग एच परिवर्तन नहीं हो सकता। यस, अगर किसी पर बाह्य बल नहीं लगाएगा, एक्सटर्नल फोर्स किसी बॉडी पर नहीं लगेगा तो उसका संवेग में परिवर्तन नहीं हो सकता। तो ये भी बात सही है, लेकिन एक दिक्कत है साथियों, ये जो घर्षणहीन वो पर व्यक्ति सीटी बजाकर आगे बढ़ रहा है, ये बात इससे एक्सप्लेन नहीं कर पा रही है। तो ये दोनों बातें सही हैं, लेकिन एक दूसरे से कनेक्ट नहीं है ये, इसलिए दोनों सही हैं, लेकिन जो है आर वाला एक्सप्लेन नहीं कर रहा है ए को। तो यहाँ पर हमारा जो उत्तर होना चाहिए वो डी हो जाना चाहिए, ये डी है। आगे देखें हम लोग चौदह में, <coughs> चौदह में साथियों हमसे क्या पूछा जा रहा है, कौन सा कथन सही है। तो थोड़ा सा हम बड़ा करें आपको अच्छे से दिखाई दे। तो कौन सा कथन सही है ये पूछ रहे हैं, कौन सा कथन सही है, ध्यान दीजिएगा, कभी-कभी गलत भी पूछ लेगा। तो न्यूक्लियर रिएक्टर में कह रहे हैं द्रव सोडियम, न्यूक्लियर रिएक्टर में द्रव सोडियम यानी लिक्विड सोडियम शीतलक के रूप में काम करता है, यानी जो लिक्विड सोडियम होता है कह रहे हैं द्रव सोडियम, वो शीतलक के रूप में कार्य करता है, यानी ठंडे उसको न्यूक्लियर रिएक्टर को ठंडा करने के लिए द्रव सोडियम का प्रयोग किया जाता है। तो ये बात साथियों सरासर गलत है। न्यूक्लियर रिएक्टर को ठंडा रखने के लिए भारी जल ड्यूटेरियम का प्रयोग किया जाता है, तो ड्यूटेरियम का प्रयोग किया जाता है, तो ये बात गलत हो गई। तो ये जो है और कैल्शियम कार्बोनेट दंत पेस्ट का एक अवयव है। यस, हमारा जो दंत पेस्ट बनता है कैल्शियम कार्बोनेट, उसका एक अच्छा अवयव है। तो यहाँ पर हमारा 114 का केवल दो सही होगा, दो कथन सही है, तो विकल्प नंबर यहाँ बी हो जाएगा। सही पूछ रहे हैं तो 14 का बी हो गया। आगे अगर हम लोग देखें सॉरी, तो पंद्रह में क्या है, तो यहाँ कह रहे हैं जैव विविधता के संदर्भ में, जैव विविधता बायोडायवर्सिटी के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है। यहाँ जरूर ध्यान दीजिए, नहीं तो आप आता हुआ गलत कर देंगे, क्योंकि जो सरल प्रश्न होते हैं उसमें कुछ इसी प्रकार के मिर्च डाले जाते हैं कि आपको पता न चले, आप खा ले और बाद में जो है आपको दिक्कत हो जाए। तो देखें, ये जो है कह रहे हैं एक वाले में सर्वाधिक प्रजाति विविधता भूमध्य रेखी प्रदेश में भौगोलिक क्षेत्र में पाई जाती है। तो यह साथियों ये बिल्कुल सही है, अपने आप में ये कथन बिल्कुल सत्य है कि सर्वाधिक जैव विविधता जो होती है वो जो है ये, ये अपना ग्लोब हो गया, ये भूमध्य रेखा हो गया, इसी के आसपास जो है पाए जाते हैं। तो ये बात सही है। और उष्णकटिबंधीय वर्षा वन को जैव विविधता का भंडार कहा जाता है, ये भी बात सही है। तो यानी कोई गलत नहीं है, हमसे गलत कर रहे हैं कौन सा गलत है उसे बताइए। तो यहाँ कथन कोई गलत नहीं है जो है, तो न तो एक गलत है न तो दो, तो डी हो जाएगा यहाँ हमारा जो आंसर होना चाहिए ये डी हो जाएगा। आगे अगर हम लोग देखें, हमारा हो गया 115, 16 देखते हैं। तो 16 में साथियों क्या कह रहे हैं, तो 16 में क्या कहा जा रहा है, पानी आयनिक लवण, पानी आयनिक लवण का सुविलायक है। हम लोग जानते हैं साथियों वाटर जो होता है वो एक सबसे अच्छा विलायक है। विलायक का मतलब सबसे अच्छा घोलने वाला पदार्थ है। किसी भी पदार्थ को घोलना हो तो सबसे अच्छा वाटर ही होता है। तो वही कह रहे हैं क्यों होता है ऐसा, क्योंकि साथियों उसका द्विध्रुव आघूर्ण बहुत अधिक और डाइपोल मोमेंट उसका बहुत अधिक होता है। तो विकल्प नंबर ये आपका सी हो जाएगा, डाइपोल मोमेंट जो होता है वाटर का वो बहुत अधिक होता है। इसके बारे में आप लोगों ने ग्यारहवीं कक्षा में केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो एक बार इसको पढ़ लीजिएगा, सारी समझ में आ जाएगी। पॉजिटिव चार्ज होते हैं, नेगेटिव चार्ज, इनके बीच की दो मतलब डिस्टेंस होती है उसका गुणनफल होता है, ऐसे करके आपको पढ़ाया गया होगा। तो 117 में क्या है, कथन कारण वाले सवाल है। तो इसमें जो पूछ रहे हैं ये एक कथन हो गया और कारण हो गया। कथन में कह रहे हैं साथियों तरलीकृत पेट्रोलियम गैस यानी लिक्विड पेट्रोलियम गैस एलपीजी की बात कर रहे हैं, यानी जो एलपीजी है, एलपीजी का प्रमुख घटक मीथेन होता है। साथियों बिल्कुल गलत, आपको बहकाया जा रहा है यहाँ पर। ये जो एलपीजी का प्रमुख घटक होता है साथियों प्रोपेन और ब्यूटेन होता है। आप लोगों ने पढ़ा होगा प्रोपेन और ब्यूटेन, इसमें जो गंध आती है उसके लिए थोड़ा मरकेप्टन मिला दिया जाता है। तो ये बात गलत हो गई, पहले मीथेन नहीं होता है। तो कारण दे दिया है मीथेन घरों तथा कारखानों में जलाने के लिए सीधे प्रयोग में लाई जा सकती है, जहां वह पाइपलाइनों से उपलब्ध कराई जा सकती है। बिल्कुल सही साथियों, आप एक गड्ढा खोद लीजिए, जैसे गोबर गैस बनाया जाता है, उसमें तमाम कूड़ा कचरा और तमाम जैविक पदार्थ डाल दीजिए, उसमें जो गैस बनेगी मीथेन, उससे पाइप लगाकर सीधा अपने जो है चूल्हे तक लाएंगे और उसे सीधा जला सकते हैं, खाना बना सकते हैं। यही गोबर गैस का भी यही थीम है। तो ये बात सही है आर वाला, यानी ए गलत है, आर सही है, तो डी हमारा सत्रह का जो उत्तर होना चाहिए वो डी हो जाएगा। तो यहाँ चल नहीं रही हमारी पेन, इसलिए हम यहाँ दिखा रहे हैं ए हो जाएगा, ए गलत आर सही है। अठारह में, अठारह में साथियों कह रहे हैं एक जीन एक एंजाइम का कॉन्सेप्ट किसने दिया था? तो एक जीन एक एंजाइम का ये जो कॉन्सेप्ट है ये किसने दिया था? तो बीडल ने दिया था। विकल्प नंबर बी ए हो जाएगा, विकल्प नंबर ए बीडल ने दिया था। और डार्विन तो आप लोग जानते हैं विकासवाद का सिद्धांत इन्होंने दिया है, इन्होंने विकासवाद का सिद्धांत दिया है। और यहाँ पर ह्यूगो डी ब्रिज जो है साथियों, इनको तो जानते हैं, ये इनका भी एक अच्छा कंसेप्ट है ह्यूगो डी ब्रिज का, उत्परिवर्तन का सिद्धांत इन्होंने दिया है, उत्परिवर्तन का सिद्धांत दिया है। और यहाँ है, और ये तो आप जान ही गए बीडल ने एक जीन एक एंजाइम का परिकल्पना दिया है। एक सौ उन्नीस में, एक सौ उन्नीस में क्या है? तो यहाँ पर देखें, देखने में तो थोड़ा बड़ा है लेकिन इसमें कोई दम नहीं है, ध्यान से देखिएगा। कह रहे हैं कथनों पर विचार के दो कथन है और सही उत्तर बताना है। कह रहे हैं कि इसमें साथियों इतना जो बड़ा लिखा है, इसमें कह रहे हैं कि अगर राष्ट्रपति का चुनाव जो है उच्चतम न्यायालय द्वारा शून्य घोषित कर दिया जाता है, यानी इनलीगल घोषित कर दिया जाता है, तो ऐसे तिथि से पूर्व राष्ट्रपति के पद के कर्तव्य के निष्पादन में राष्ट्रपति द्वारा किए गए सभी कृत अधिमान्य यानी इनवैलिड हो जाएंगे। नहीं साथियों, ऐसा कहा, यहाँ का मतलब इतने दिन से उसने पद ग्रहण किया, यहाँ तक कार्य किया, बहुत सारा कार्य किया, और यहाँ आकर उसका जो है मतलब उसका जो निर्वाचन शून्य घोषित हो गया, वो पद से हट गया, क्या उसके सारे काम अब पर बुलडोजर चलवा दोगे? नहीं, ऐसा नहीं है। तो सारे उसके कृत्य जो है उसके पहले के लीगल ना रहेंगे, इनलीगल इनवैलिड नहीं माने जाएंगे। तो ये गलत हो गया। और इसमें कह रहे हैं कि राष्ट्रपति पद के लिए निर्वाचन इस आधार पर रोका जा सकता है कि कुछ विधान सभाएं विघटित हो गई हैं और उनके निर्वाचन अभी शेष है। ये भी गलत है साथियों। राष्ट्रपति का जब निर्वाचन होता है इलेक्शन, तो इस बात को नहीं देखा जाता है किसी राज्य में अभी जो है चुनाव होना है, वहां अभी विधानसभा गठित नहीं हुई है, तो वो सब नहीं देखा जाता है। चाहे चाहे जितनी विधानसभाओं का चुनाव करवाना हो होगा बाद में, लेकिन राष्ट्रपति का चुनाव पहले होगा। ये भी गलत हो गया। तो कह रहे हैं कौन सा सही है, तो न तो एक सही है न तो दो। आगे देखा जाए 120 में, तो 120 में करें, निम्नलिखित में से किसका संबंध केशिकात्व की परिघटना से नहीं है? तो केशिकात्व तो आप लोग जानते हैं, इसके बारे में अच्छे से पढ़ाए होंगे आप लोगों के गुरुजी, मैं याद दिला दे रहा हूं। केशिकात्व की क्रिया क्या होती है कि साथियों बिना कोई बाह्य बल के गुरुत्वाकर्षण के विपरीत दिशा में एक किसी नलिका के सहारे ऊपर चढ़ जाना लिक्विड का जो है, उसी को जो है ये केशिकात्व कहा जाता है। तो ये होती है। और केशिकात्व आप लोग जानते हैं केरोसिन दीप का उपयोग जो उपयोग मुश्किल हो जाता है, तो यानी केरोसिन में जो दीप प्रयोग होता है वो भी केशिकात्व के सहारे चढ़ता है। और स्याही का जो हम लोग सोख लेती है जो है वो भी केशिकात्व की क्रिया होती है। और हम लोग तौलियां देखते हैं ना, जैसे हमारी तौली हो गई, थोड़ा सा कोना भीग गया है, हम लोग डुबा कर छोड़ दें तो कुछ देर बाद ये लंबी दूरी तक फैल जाते हैं, ये भी केशिकात्व क्रिया है। और पेड़ पौधे जो हम अपने चारों ओर देखते हैं तो जो है वो पृथ्वी पर नहीं उगते, यानी ये पेड़ पौधे भी एक तरह का जो जल पहुंचाते हैं अपने ऊपर तक, वो भी केशिकात्व क्रिया होती है। ये सब केशिकात्व क्रिया से संबंधित हैं। ये जो बी वाला है, विकल्प नंबर बी, ये केशिकात्व क्रिया से संबंधित नहीं है, क्योंकि साथियों हम कह रहा है कि कोई मृदु पेय उपयोग करने के लिए स्ट्रा का प्रयोग नहीं कर पाता। तो कोई हम लोग एक कोल्ड ड्रिंक टाइप का कोई सामान लिए हैं, पी रहे हैं पदार्थ, और उसमें एक कुछ डाल देता है, इसे हम लोग अपने मुंह से खींचते हैं तब इसमें से निकलता है, यानी हम लोग बाहरी बल लगाते हैं और सब में बाहरी बल नहीं लगाना पड़ता है, लेकिन इसमें बाहरी बल लगाना पड़ता है, इसलिए यह केशिकात्व की क्रिया नहीं हुई। आगे देखें हम लोग, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति और राज्यपालों को प्रदत्त न्यायिक उन्मुक्ति से संबंधित है? तो साथियों विकल्प नंबर ये अनुच्छेद 361, ये राष्ट्रपति और राज्यपालों को न्यायिक उन्मुक्ति से संबंधित, न्यायिक उन्मुक्ति मतलब न्यायिक प्रतिरक्षा दिया हुआ है कि राष्ट्रपति और राज्यपाल के खिलाफ हम लोग जो है उनके खिलाफ केस नहीं कर सकते। तो ये होता है विकल्प नंबर डी, यही से उनको सुरक्षा प्राप्त हुई है न्यायिक मामले में। आगे देखें हम लोग 22 में, यहाँ पर साथियों हमें दिया है कुछ जलप्रपात दे दिया है और उससे संबंधित राज्य दे दिया है, कौन सा जलप्रपात कहाँ है बताना है और कौन सा मिसमैच है उसे बताना है, यानी जो गलत मैचिंग किया गया है उसी को पकड़ना है। तो आपके आंखों के सामने सीधा सीधा दिखाई दे रहा है, ये जो सोची पारा जलप्रपात है यह महाराष्ट्र में नहीं है, यह केरल में है। सोची पारा ये केरल में है और बाकी सब अपनी जगह पे सही है। तेलहर बिहार में है, नौरा नंग अरुणाचल प्रदेश में है, बहेर पानी ओडिशा में है, यही गलत था, तो विकल्प नंबर ए आपका आंसर होगा।
तो तेईस में क्या है? तेईस में साथियों, भारतीय संसदीय व्यवस्था के संदर्भ में कौन सा कथन हमारा सही है? तो संसदीय व्यवस्था में कौन सा कथन सही है? पढ़कर हमें सही उत्तर देना है। तो पहला पढ़ो, संसदीय कार्रवाई के दौरान मंत्रियों के अतिरिक्त प्राइवेट सदस्य से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। यस साथियों, ऐसा नहीं जो मंत्री हैं, अमित शाह है वगैरह है, मोदी जी हैं, इन्हीं से प्रश्न पूछा जा सकता है। जो मंत्री नहीं है उनसे भी किसी भी मामले में प्रश्न पूछा जा सकता है सदन में। ये बात सही है। विप विप जानते हैं आप लोग, कोई भी पार्टी अपने सदस्यों को विप जारी करती है कि वो उसके निर्णय के खिलाफ काम न करें सदन में। जैसे कांग्रेस पार्टी हो गई, सदन में विप जारी कर दिया कि मोदी जी एक एक कानून लेकर आ रहे हैं, उसका विरोध करना है, तो विप जारी हो जाएगा तो सबको ही वहां पर विरोध करना ही पड़ेगा। ऐसा नहीं कोई समर्थन कर देगा, अगर कोई ऐसा समर्थन करेगा तो उसकी सदस्यता चली जाएगी। जब विप जारी हो जाता है तो उसे पार्टी के बातों को सदन के अंदर मानना पड़ता है। तो यहाँ कह रहे हैं सचेतक कार्यकाल संविधान के बजाय सदन के नियम एवं संसदीय संविधि में उल्लेखित है। तो साथियों, न तो संविधान में है न तो संसदीय विधि में है, यह एक औपचारिक बनाया गया था वैसे ही यहाँ पर, तो ये ये भी गलत हो गया। तो विकल्प नंबर आपका जो 123 का होना चाहिए, तो यहाँ पर हमारा दो तो गलत हो गया, केवल एक होगा, विकल्प नंबर हमारा ए हो जाएगा। आगे चले हम लोग, तो यहाँ पर हमारा फिर मैचिंग वाला आ गया। मैचिंग वाले सवाल बहुत गजब के होते हैं। संविधान का भाग है हमारा और उससे विषय से संबंधित सूची है, तो एक संविधान का भाग हो गया, दूसरी तरफ विषय सूची है, बताकर हमें बताना है कौन सा सेट हमारा बन रहा है। तो देखें, आंख मूंद कर हम लोग जानते हैं संविधान का हमारे जो भाग आठवां है वो जो है केंद्र राज्य शासित प्रदेश यानी यूटी से संबंधित है। तो ये हो गया भाग दस हो गया, जो भाग दस हो जाता है। भाग दस में क्या है दोस्तों, ये एस सी एस टी से संबंधित क्षेत्रों से संबंधित है, ये यहाँ पर चला आएगा। और ये तो चौदह तो जानते हैं, संघ और राज्य के अधीन जो सेवाएं हैं, संघ लोक सेवा आयोग, राज्य लोक सेवा आयोग इससे संबंधित है। और ये जो बचा हमारा अठारह, भाग अठारह, अठारह में आपातकालीन से संबंधित। तो हमारा देखें कौन सा बन रहा है, तो यही सी वाला बनना चाहिए, क्योंकि क्योंकि एक ही से हमें पता चल जाता, क्योंकि पहले हमने पता लगा लिया था कि आठ वाला केंद्र शासित प्रदेश पे, तो ए वाला एक पर, तो ए वाला एक पर केवल सी के पास है और कहीं नहीं है ऐसा। तो विकल्प नंबर ये सी हो जाएगा हमारा।
तो 25 में क्या है? तो 25 वाले में दोस्तों जो पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित है? तो कौन सा सही है इसे बताना है। तो साथियों अंकलेश्वर तेल क्षेत्र चेन्नई के तट के पास स्थित है। तो साथियों नहीं, यह चेन्नई के तट के पास स्थित नहीं है साथियों, यह गुजरात के पास है, गुजरात के पास है, ये गुजरात के तट के पास है। तो ये गलत हो गया हमारा। ये कह रहे हैं नामचिक नामफुक कोयला उत्पादक क्षेत्र मेघालय में है। तो नहीं साथियों, नामचिक नामफुक एक कोयला उत्पादन क्षेत्र है, जरूर है, लेकिन यह मेघालय में नहीं है, यह अरुणाचल प्रदेश में है। तो ये भी गलत हो गया हमारा। ये बबराला यूरिया संयंत्र उत्तर प्रदेश में स्थित है, यस ये बिल्कुल सही है, यह उत्तर प्रदेश में स्थित है, ये सही है। और बीना पनकी पाइपलाइन परियोजना झारखंड में है, नहीं साथियों, यह मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की यह परियोजना है, तो ये भी गलत हो गया। सी केवल हमारा सही है, यानी सी गलत, सी सही है, बाकी सब गलत है। क्यों गलत था वो मैंने आपको बताया। आगे देखें, 26 में भी हमारा दे दिया है मैचिंग वाला सवाल। तो यहाँ पर क्या कह रहे हैं, इस मैचिंग वाले सवाल में क्या पूछा जा रहा है आपसे? एक तरफ आपको झील दे दिया गया है, दूसरी तरफ राज्य, कौन सा झील किस राज्य में है ये हमें बताना है और उसी हिसाब से सेट में उत्तर देना है हमें। तो नक्की झील साथियों, ये नक्की झील ये जानते हैं राजस्थान में है, नक्की झील राजस्थान में है। घोघा झील बिहार में है, कालीवेली झील तमिलनाडु में है, बेलांदूर कर्नाटक में। सब सीधे सीधे मिले हुए हैं। तो विकल्प नंबर आपका एक दो तीन चार डी हो जाना चाहिए, 126 का डी हो जाएगा हमारा। आगे देखें, ये 27 में क्या है, असोल भट्टी, असोला भट्टी वन्यजीव अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो दिल्ली, सिक्किम, पुदुचेरी, यह कहाँ पर है साथियों? तो यह दिल्ली में है। विकल्प नंबर दिल्ली हरियाणा सीमा पर अरावली पर्वत श्रृंखला के दक्षिणी दिल्ली ब्रिज पर है ये। तो विकल्प नंबर ए यही हो जाएगा, दिल्ली में। आगे देखें, यहाँ क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो चार दिए हुए विकल्पों में जो सत्य है उसी को बताना है। तो साथियों यहाँ कह रहे हैं पहले वाले में कि ब्यास नदी हरिके के पास रावी नदी में मिल जाती है। तो नहीं साथियों, रावी में नहीं, यह जो है सतलज नदी में मिलती है, सतलज में, तो ये गलत हो गया। दूसरा कह रहे हैं कि रावी नदी सिंधु में दाईं ओर से मिलती है। नहीं साथियों, सिंधु जाती है, सिंधु के बाईं ओर से मिलती है, तो ये भी गलत हो गया। तो ये भी गलत हो गया। सी वाला जब पढ़ेंगे क्या हो गया, झेलम नदी श्रीनगर के निकट वुलर झील में मिल जाती है, मिलती है। यस, ये बात बिल्कुल सही है, यही हमारा उत्तर होगा क्योंकि सही पूछा गया है तो सही सी है। और सी भी देख रहे हैं क्या करें, सोन नदी बिहार के भागलपुर के निकट गंगा से मिलती है। तो नहीं साथियों, यह भागलपुर के निकट गंगा से नहीं मिलती है सोन, सोन बिहार में मिलती है, बिहार में पटना के पास मिलती है। ये भी गलत हो गया, सही केवल सी है। आगे देखें उनतीस में, अर्थव्यवस्था में कुजनेट्स का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो कुजनेट्स का सिद्धांत साथियों यह असमानता से संबंधित है, जो कुजनेट्स दिया था, विकल्प नंबर बी हो जाएगा। आगे देखें यहाँ पर क्या है तीस में, पूर्वोत्तर भारत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पूर्वोत्तर भारत के संदर्भ में हमें दो कथन दिए गए हैं, इन पर विचार करके हमें सही उत्तर देना है। तो रंगीत नदी तिस्ता की प्रमुख सहायक नदी है। तो यहाँ जो रंगीत नदी लिखा है, कह रहे हैं ये तिस्ता की प्रमुख सहायक नदी है, तो ये बात गलत हो गया। क्यों गलत हो गया साथियों? ये जो यहाँ पर लिखा है ये रंगीत नदी पश्चिमी सिक्किम में राथोंग ग्लेशियर से निकलती है और यह निल्ला नामक स्थान पर तिस्ता नदी से मिलती है। तो तिस्ता नदी की प्रमुख सहायक नदी है, तो ये बात तो सही है। हाँ, संगीत रंगीत नदी तिस्ता नदी की प्रमुख सहायक नदी, ये बात सही है। यह साथियों ये सही है। और यहाँ जो लिखा है जुको घाटी मणिपुर और मेघालय के बीच ये सीमा बनाती है, तो साथियों यह जो है यह गलत हो गया। मणिपुर को जो है और नागालैंड के बीच सीमा बनाती है, तो मेघालय के बीच नहीं, तो ये गलत हो गया। तो आपका उत्तर जो होगा जो 130 का वो डी हो जाएगा, केवल एक। तो क्या कह रहा है साथियों, बहुत अच्छा सवाल लोक सेवा अदालत से, मतलब लोक अदालत से है। तो यहाँ पर उन, उन्नीस सौ बयासी में लोक सेवा, सॉरी लोक सेवा मुझे बार बार वही बोलता हूं तो वही याद आ रहा है। तो उन्नीस सौ बयासी में पहला लोक अदालत शिविर, लोक अदालत का शिविर कहाँ आयोजित किया गया था? तो साथियों सबसे पहले बिहार में, वो गुजरात में आयोजित किया गया था। विकल्प नंबर बी। लोक अदालत जानते हैं, एक जो है हमारी जो अदालतें हैं उनको बोझ कम करने के लिए लोक अदालत शुरू किया गया था उस समय। और लोक अदालत एक तरह का समझौता कराता है दोनों पक्षों में, अगर तय दोनों राजी होते हैं तो समझौता हो जाता है, और जब समझौता हो जाता है तो इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में चुनौती नहीं दिया जा सकता। यह सर्वमान्य है, इसको मानना पड़ेगा जो लोक अदालत निर्णय देगी। आगे देखें, बत्तीस में कौन सा उच्च न्यायालयों में न्यायाधीशों की संख्या निर्धारित करता है? तो उच्च न्यायालय में साथियों जो जो तो अगर यही सुप्रीम कोर्ट पूछा होता, सुप्रीम कोर्ट में न्यायालयों के न्यायाधीशों की संख्या निर्धारित संसद करती है, लेकिन यहाँ हाई कोर्ट के बारे में पूछ लिया है। हाई कोर्ट में जो न्यायाधीश के के संख्या का निर्धारण किया जाता है वो राष्ट्रपति करते हैं। विकल्प नंबर बी सी हो जाएगा हमारा। आगे देखें, यह तैतीस तैतीस कहाँ है हमारा? तैतीस में देखें क्या पूछ रहे हैं। कथनों पर विचार करना है और विचार करके हमें सही कथन का चयन करना है। अब देखें हम सही कथन चले पढ़े हम लोग। पहला अगर देखते हैं तो राज्य के मुख्य सचिव की नियुक्ति मुख्यमंत्री के कार्यकारी आदेश से होती है, जिसे राज्य के राज्यपाल द्वारा नामित किया जाता है। तो साथियों बिल्कुल सही, यह सही है ये। और अच्छा ये कथन सही कथन पूछा है ना, तो ये गलत हो जाएगा। ये नियुक्ति मुख्यमंत्री कार्यकारी आदेश से होते, ये बात साथियों गलत हो गया, क्योंकि साथियों यह हमारा जो यहाँ पर राज्य के, ये सही है, सॉरी साथियों यह सही है, मुख्यमंत्री सचिव की नियुक्ति, राज्य के सचिव की नियुक्ति मुख्यमंत्री के कार्यकारी आदेश से ही होती है, जिसे राज्य के राज्यपाल द्वारा नामित किया, यानी जिसे राज्यपाल नामित करता है तो उसे जो है होती है। तो ए वाला तो सही है हमारा। मुख्य सचिव का कार्यकाल कह रहे हैं तीन वर्ष का होता है। यहाँ साथियों यहाँ भी गलत हो गया ये वाला, तो मुख्य सचिव का कार्यकाल ये संचालन से बाहर रखा है, इसके लिए कोई निश्चित कार्यकाल नहीं बताया गया है, तो ये गलत हो जाएगा। तो हमारा केवल यहाँ उत्तर ये बी हो जाएगा, केवल एक सत्य है। तो यहाँ पर क्या है, कथनों पर विचार करें और विचार करके हमें बताएँ कि ऊपरी पोषी में बायोमास आमतौर पर निचली पोषी संस्तरों की तुलना में बहुत अधिक होता है। तो यह साथियों यहाँ पर जो ऊपरी पोषी में बायोमास आमतौर पर निचले पोषी स्तरों की तुलना में बहुत अधिक होता है, ये वाला जो कथन कह रहे हैं। और ये कोई निश्चित बात थोड़ी नहीं है, जो ऊपर है उसके पास बायोमास ज्यादा होगा और जो नीचे है उसके पास कम होगा, तो नहीं, ऐसा नहीं है, ये बात गलत हो गई आपकी। दूसरा क्या कह रहे हैं, क्योंकि हमें सही बताना है, किसी पारिस्थितिक तंत्र की ऊर्जा पिरामिड ऊपर की ओर संकीर्ण होती है। तो ऊर्जा पिरामिड जानते हैं साथियों, ऐसे होती है, जैसे जैसे ऊपर की ओर जाते हैं ये छोटी होती जाती है, दस परसेंट का हरासमेंट होता जाता है, मतलब है जो एक चरण से दूसरे चरण में जाती है तो दस परसेंट जाती है। तो ये सही है, ये बी वाला, ये दूसरा कथन हमारा सही है चौंतीस का, तो केवल बी हो जाएगा हमारा ये वाला, चौंतीस का बी। आगे बढ़े हम लोग, पैंतीस में यहाँ क्या पूछा जा रहा है? तो अधीनस्थ न्यायालयों के संदर्भ में कुछ कथन दिए गए हैं, उन्हीं कथनों को पढ़कर हमें गलत कथन को बताना है कौन सा गलत है। तो कह रहे हैं साथियों, यहाँ जिला न्यायालय एवं अन्य न्यायालय में न्यायिक सेवा से संबंधित व्यक्ति की पदस्थापना, पदोन्नति एवं अन्य मामलों पर नियंत्रण का अधिकार राज्य सरकार का होता है। तो साथियों यहाँ पर भी ये बात हमारी यहाँ पर ये गलत हो गई। ये यस अधीनस्थ न्यायालय है ना साथियों, यह सही बात है, ये सही कह रहे हैं, राज्य सरकार का ही होता है। और राज्य लोक सेवा आयोग और उच्च न्यायालय से परामर्श के बाद राज्यपाल जिला न्यायाधीश से भिन्न व्यक्ति को न्यायाधीश नियुक्त में कर सकता है। तो ये गलत है। हमारा उत्तर यहाँ पर केवल ये पैंतीस का डी हो जाएगा, केवल एक हो गया। आगे चले हम लोग देखते हैं। तो आगे क्या है दोस्तों, भारत में खनन क्षेत्र के संदर्भ में कौन सा कथन पर, कथनों पर विचार कीजिए, किसमें ये खनन क्षेत्र के संदर्भ में विचार करके हमें बताना है कि कौन सा हमारा सही है। ये जो पहला है, भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा एल्युमिनियम उत्पादक देश है, ये जो कह रहा है हमें छत्तीस में, तो ये साथियों यह बिल्कुल सही है। भारत दुनिया का सेकंड सबसे ज्यादा एल्युमिनियम उत्पादन देश बन चुका है, ये सही है। तो दूसरा कह रहे हैं कि भारत दुनिया में सबसे बड़ा चूना उत्पादक देश है, तो साथियों यहाँ पर ये गलत हो गया। ये सबसे ज्यादा तो यह चूना एल्युमिनियम मामले में पहला पहला है, लेकिन चूना के मामले में यह तीसरा है विश्व में। तो ये बात यहाँ याद रखना। तो ये गलत हो गई हमारी दो वाला। तो यहाँ सही क्या हुआ, तो केवल एक सही हुआ, छत्तीस का डी। आगे देखें हम लोग, ऊर्जा पिरामिड होता है, तो ऊर्जा पिरामिड क्या होता है साथियों, भी मैंने बताई ये बात अभी आई थी। ऊर्जा पिरामिड हमेशा सीधा होता है, क्योंकि जैसे जैसे ऊपरी चरण में जाती है ये कम होती जाती है। तो ये दस परसेंट का रूल आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो यह सीधा होता है। अगर ऐसे होता तो ये उल्टा होता। आगे देखें हम लोग, <clears throat> तो एक सौ सैंतीस हो गया, एक सौ अड़तीस में ग्यारहवीं अनुसूची के अंतर्गत पंचायतों को प्रदत्त विषय निम्नलिखित में से कौन सा शामिल नहीं है। यानी ग्यारहवीं ग्यारहवीं सूची के अंतर्गत जो पंचायतों को विषय दिए गए हैं उनमें से क्या शामिल नहीं है। तो साथियों गरीबी उन्मूलन का कार्यक्रम भी शामिल है, गैर परंपरागत ऊर्जा भी स्रोत भी शामिल है, और लोक विभाजन पद्धति भी शामिल है, ये उच्च शिक्षा शामिल नहीं है। तो विकल्प नंबर सी, यह उच्च शिक्षा वाला ये जो मैटर है वह पंचायतों से संबंधित नहीं है, उसमें प्राथमिक शिक्षा से। आगे देखें, तो एक सौ उनतालीस में जो पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में कथनों पर विचार कीजिए, चार नदी हैं और इसको जो है उत्तर से दक्षिण की दिशा के आधार पर क्रम में हमें सजाना है। तो देखें, किशन गंगा, गंगा, वेन गंगा, पेन गंगा, तो ये सीधा सीधा सब उत्तर से दक्षिण तक ही यही है, तो यही क्रम भी है इनका। थर्टी नाइन का ये जो है दोस्तों, यही क्रम भी है इनका। तो विकल्प नंबर एक दो तीन चार हो जाएगा। ये उत्तर, सबसे उत्तर में ये है, फिर थोड़ा सा ये दक्षिण में जाएंगे तो हल्का सा गंगा, फिर वेन गंगा, ऐसे करके है सब, ये ए हो जाएगा। तो आगे चले हम लोग देखते हैं चालीस में क्या है दोस्तों। तो चालीस में निम्नलिखित में से किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में विधानसभा की सीट न्यूनतम है? तो साथियों सिक्किम में सबसे कम है, विकल्प नंबर सी हो जाए, बी हो जाएगा। सिक्किम में केवल ये बत्तीस सीटें हैं। और यहाँ मेघालय में जानते हैं तो मेघालय में साठ सीटें हैं, और पुदुच्चेरी में तो पुदुच्चेरी में कितना है दोस्तों? पुदुच्चेरी में जानते हैं यहाँ विधानसभा केवल दिल्ली में है और पुदुच्चेरी में, अब तो जम्मू कश्मीर में भी हो गया, तो पुदुच्चेरी में तीस सीटें हैं। तो अच्छा है, ये राज्य केंद्र शासित प्रदेश भी अच्छा दे दिया है ना, सॉरी यहाँ पर पुदुच्चेरी हो जाएगा। तब मैंने मेरे दिमाग में आया केवल राज्य पूछ रहा है, तो राज्य हमेशा दिमाग में चलता है कि सिक्किम में सबसे कम है, तो यहाँ केंद्र शासित प्रदेश भी घुसा दिया है। देखो ऐसे ही गलती होती है। अब यहाँ ये सिक्किम नहीं होगा क्योंकि सबसे कम अब यहाँ पुदुच्चेरी हो जाएगा। और मिजोरम में तो यहाँ तो दिया ही है, मिजोरम में चालीस सीटें हैं। तो दोस्तों हम लोगों ने चालीस क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे से देख लिया GS World के। ये एक सौ चालीस क्वेश्चन का आज हमारा ये सेकंड पार्ट कंप्लीट हो गया। अब हम लोग मिलते हैं किसी नेक्स्ट टेस्ट सीरीज पर, तब तक के लिए नमस्कार।